नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मिथुन राशि वालों, जब भी बुरा वक्त चले तो घबराना मत, क्योंकि वैसे भी लॉकडाउन में लगभग सबका एक ही हाल है। लेकिन फिर भी मिथुन वालों, आज हम आपके लिए कुछ अलग हट कर बातें लेकर आए हैं। वैसे तो मिथुन राशि बुध देव की राशि है, बहुत ही खूबसूरत होते हैं, इनकी आंखें बहुत खूबसूरत होती हैं। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं कुछ और। कभी-कभी लगता है जैसे चारों तरफ घना कोहरा सा छा गया है, ना आगे बढ़ने के रास्ते हैं ना पीछे हटने के। जाएं तो जाएं कहाँ, करें तो क्या करें। और ये मिथुन वालों के साथ अक्सर होता है। दुविधा के शिकार तो होते ही रहते हैं, हाँ ना की स्थिति में फंस जाते हैं। करें तो ना करें, तो ऐसे में करें और ना करें में क्या होगा? ना करें, क्योंकि जब भी मन हाँ ना करे तो ना ही करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर सफलता मिलने में बहुत ही ज़्यादा कष्ट होते हैं, दिक्कतें आती हैं। तो आप मिथुन वालों एक बात हमेशा ही याद रखें, आपको ज़िंदगी में चूँकि बुध की राशि है तो बुद्धिमान बहुत होते हैं और अपने बलबूते लगभग सब कुछ जीवन में प्राप्त भी कर लेते हैं। फिर ऐसे में इतनी ज़्यादा जीवन में उलझने क्यों है? जब भी लगे चारों तरफ घना कोहरा सा है, आगे बढ़ने का कोई रास्ता नहीं दिखता, पता नहीं सामने खाई है या पहाड़ है या फिर समतल रोड है। अब यहाँ पर आप भटक जाते हो। यही चीज़ें हमारी लाइफ में भी होती है और मिथुन वाले हैं कि इसे समझते तो हैं, पर कभी-कभी वक्त भी धोखा दे देता है, कभी-कभी किस्मत भी धोखा दे देता है। तो किस्मत को बदलना हमारे हाथ में है, क्योंकि हम मनुष्य ही एक ऐसे प्राणी हैं जो अपने किस्मत को खुद अपने बलबूते बदल सकते हैं। बार-बार प्रयास करने से क्या होता है कि आपको उस चीज़ के बारे में और ज़्यादा नॉलेज होती चली जाती है कि हाँ, यहाँ पर हमने गलती की, अब आगे से यहाँ पे नहीं करना है। तो ये चीज़ें क्या होती है, सिखाती भी है और आगे के राह भी आसान करती है। हमेशा ही जीवन में कुछ न कुछ करते रहिए, बैठे मत रहिए। ये नहीं कि लॉकडाउन है तो टेलीविज़न चल रहा है, स्नैक्स खा रहे हैं और मोबाइल में वीडियो गेम्स खेल रहे हैं। ये चीज़ें आपको जीवन में भटकाएगा। अगर आप सही में चाहते हैं कि तरक्की करें, लाइफ आगे बढ़े, तो हमेशा ही अपने अंदर आपका जो आत्मविश्वास है उसे कायम रखें। ये आत्मविश्वास, ये कॉन्फिडेंस ही आपको मान सम्मान भी दिलाएगा, जीवन में ऊंचाइयों पर भी पहुंचाएगा।
लेकिन कैसे, क्या करें? हमेशा ही एक बात याद रखें कि जीवन में सफल होना है तो सबसे पहली सीढ़ी है रिस्क। आपको रिस्क लेने आना होगा। अब ये मत सोचिए कोई भी काम आप करते हैं तो उसमें आपकी जो पूंजी जिसे कहते हैं हिंदी में, यानी आपके जो मनी है, थोड़े से लगते तो हैं ना। बड़ा करेंगे तो ज़्यादा लगेगा, छोटा करेंगे तो थोड़ा लगेगा, पर लगता हर जगह है। रिस्क लेना होगा, लॉस होगा या प्रॉफिट, ये तो वक्त बताता है और हम वक्त को ही बदल देते हैं, वक्त को नहीं बदलते। एक्चुअल में हम ऐसा कुछ करते हैं कि वक्त हमारा साथ देने लगता है। तो ऐसे में क्या करें, कैसे आगे बढ़ें? तो सबसे पहली बात है अपना कॉन्फिडेंस जगाइए, हिम्मत रखिए और जीवन में कभी किसी के सामने ज़्यादा मत झुकिए कि वो आपको पैरों तले ही कुचल दे। झुकना अच्छी बात है, झुक कर ही रहना चाहिए, तभी भाईचारा कायम रहता है। लेकिन ज़्यादा झुकोगे तो आपको पैरों तले कुचलते हुए दुनिया आगे बढ़ जाएगी और आपका अस्तित्व ही कहीं खो जाएगा। आप खुद को बचाने के लिए ही संघर्ष करते नजर आओगे। फिर जीवन जीना तो बहुत लंबी कहानी हो जाती है, बहुत लंबी लड़ाई हो जाती है। मिथुन वाले तो भूल कर भी ऐसा नहीं चाहेंगे कि उनके साथ हो। क्या करें? हर चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि ये हमारा लाइफ भी एक वीडियो गेम है। एक चुनौती आपने कंप्लीट नहीं की कि दूसरी हाजिर है। तो ये हमेशा ही आप मान कर चलिए, लाइफ है तो रिस्क है और रिस्क है तो फिर आप इंजॉय भी कर रहे हैं, लाइफ को और बेहतर बना रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ें आपके हाथों में हैं। अगर आप सफल होना चाहते हैं तो जो लोग आपके सच में अपने हैं, आपके तरक्की चाहते हैं, उनसे सलाह लें। आपको सफल मार्ग हमेशा ही चुनना है। अब आप कोई भी बहुत कठिन मार्ग मत चुनिए और ईमानदारी के साथ आगे बढ़िए। अब दो चार बातें और जान लें। देखिए, सफल होने के लिए हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग सीमाएं होती हैं और उसमें बहुत सारे लोग हैं जो आगे बढ़ जाते हैं, बहुत सारे हैं कि सोच सोच कर ही दुखी हो जाते हैं। अब मन से हारे हार है, मन से जीते जीत। मन से अगर आप सोच लेते हैं तो फिर आपको जीतना तो तय है, लेकिन मन से आप हार जाओगे तो दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं जिता सकती। बस यही बातें हमेशा ही याद रखना है। हमेशा ही साहस और हौसला कायम रखें और कायरता तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा। सफल होने के लिए सबसे पहले तो अपने लक्ष्य को एक रखें। दस काम में हाथ मत बटाएं, एक काम को करें, उसमें आगे बढ़ें और फिर धीरे-धीरे आगे बढ़ते चले जाएं।
आपके पास जितना भी संसाधन है उसी में आपका हो जाएगा, लेकिन हमेशा ही अपना जो मनोबल है कायम रखिए। किस क्षेत्र में आप सफलता आसानी से प्राप्त कर सकते हो ये भी बहुत ज़रूरी है जानना। आपका टेस्ट क्या है, आपकी चाहत क्या है, ये मायने रखता है। अब आपको माता पिता बोल देंगे तुम डॉक्टर बन जाओ, तो वहाँ आपका डॉक्टरी में कोई रुचि ही नहीं है तो दिक्कत होगी ना। बिल्कुल यही होता है। एक बार में पूरा पहाड़ चढ़ने की आवश्यकता नहीं है। छोटे छोटे लक्ष्य बनाइए, छोटी छोटी सीढ़ियाँ चढ़िए, तभी आप मंजिल तक पहुँचेंगे। क्योंकि एक बार में कूदने के चक्कर में कहीं गिर न जाए, इसकी संभावना बनी रहती है। अपने जीवन में आप एकदम हमेशा ही अनुशासन में रहें, समय का सदुपयोग करें जहाँ तक संभव हो। अगर आप पहले दस घंटे काम करते थे तो अब और ज़्यादा करें, बारह घंटे करें, क्योंकि ये काम ही तो आपको सफलता दिलाएगा ना। आराम करने से तो जो सोया सो खोया और जो जागा सो पाया, यही चीज़ें तो होती है लाइफ में। आप जो बोएँगे वही काटेंगे, आप जैसा सोचेंगे वैसा ही आपको मिलेगा। धैर्य रखिए, क्योंकि धैर्य सबसे बड़ी आपकी अग्नि परीक्षा भी होती है और धैर्य का फल मीठा भी बड़ा होता है। मेहनत आपकी काबिलियत को आगे बढ़ाता है, आपके हुनर को निखारता है। झूठ कम बोलिए, ईमानदार रहिए और स्वार्थी तो बिल्कुल भी मत होइए, क्योंकि ये स्वार्थ आपको लेट कर डूब सकता है। ईमानदारी तो हर क्षेत्र में ही ज़रूरी है और जो भी करते हैं आप अपने काम से प्यार करें, ना कि दूसरों का काम देख देख के वो इतना सफल है, वो ये कर रहा है, उसमें क्या होगा, आपका खुद का भी काम डिस्टर्ब होगा और उससे कुछ होना जाना तो है नहीं, मानसिक परेशानी भी बढ़ जाएगी। जितना करते हैं, जो करते हैं, उसी में आनंद मनाइए, क्योंकि यही आनंद तो सफलता की सीढ़ी है। और अच्छी और ठोस योजना बनाकर ही आगे बढ़ना है। हमेशा ही हर किसी की सराहना करें और अपनी गुप्त बातें, पर्सनल बातें, आपके जो गुप्त राज हैं किसी को ना बताएँ, चाहे आप जो भी करें। हमेशा ही हम कर लेंगे, मुझसे ना हो पाएगा जैसे शब्दों को भूल जाइए। आपके ज्ञान हर किसी में बांटिए, लेकिन कुछ चीज़ों को कभी मत किसी को बताइए। आप जितनी संभव हो, अगर आपके पास कुछ है तो लोगों की हेल्प कर सकते हैं। अगर आपके जीवन में कुछ गलती होती है, आगे बढ़कर सॉरी कहना सीखिए और कुछ भी बोलने से पहले चार बार सोच लीजिए, तोल मोल कर बोलिए, वरना भावनाओं में बहकर तमाम राज उगल देंगे तो फिर आप वहीं रह जाएँगे, बाकी के लोग आपसे आगे बढ़ जाएँगे। तो ये चीज़ें चूँकि मार्केट ही कंपटीशन का है, अब हम आपको दुष्ट बुद्धि नहीं सिखा रहे, कंपटीशन का मार्केट है। अब एक काम, अब मान लेते हैं कोई वस्त्र विक्रेता है, चार व्यक्ति कपड़े बेच रहा है, एक से चार हो गया, अब चार से पचास हो गया, बहुत मार्जिन है, बहुत प्रॉफिट है, तो क्या होगा? तब तो आप गए, आपका ही कंपटीटर आपने खुद खड़ा कर दिया।
तब ऐसी चीज़ों से आपको बचना चाहिए। तो हम आपसे विदा लेना चाहेंगे। उम्मीद है हमारे कहने का तात्पर्य आपने बखूबी समझा होगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।